क्या पहला एक्सरसाइज क्लियर कर लिये थे हम लोग तो कहां पे थे हम लोग मदलब एक्सरसाइज प्रसनावली 3.1 पढ़ रहे थे यह न क्या रहा है थ्री क्रोस थ्री कोटी के ऐसे आप यह हो कि कुल कितनी संख्याएं होगे जिनकी पढ़ विस्टियां 0 या 1 हो अच्छा सिंपल है कल हम लोग एक चीजों के बाड़े में चर्चा किये थे और थोड़े सवाल को पढ़ने से पहले चीज की जानकारी लेंगे आप ठोड़ा सुनेंगे यह 11 चैप्टर है जिसको पर मूटेशन कंबिनेशन कहते हैं 11 में चैप्टर है जिसको हम लोग कहते हैं पर मू जैसे की पर मूटेशन का एक पड़चन होती है एक कर दाड़न देख लेंगे जैसे कि सपोज आपके पास न डबा है 2 ठीक है और आपके पास अंक दिया गया है 0 और 1 मतलब 0 और 1 का इस्तमाल करके जहां से देखिएगा 0 और 1 का इस्तमाल करके चलो हम 0 एक को बदल के हम कुछ और कर देते हैं 2 और 3 करते हैं कुल अंक कितनी होती है दुनिया में कुल अंक कितना है दस जीरो से नो तक डिजिट नंबर और डिजिट में अंक मतलब डिजिट कितना है 10 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 जीरो से नो तक मतलब गिनों के दस होगे इसी दसों अंक का इस्तमाल करके अरवो संख्या बनाए गया है दुनिया में संख्या अनन्थ है अरवे संख्या अनन्थ है ना महा संख महा पद्दुम ऐसा कुछ कड़ गया है संख्यान अनन्त है लेकिन वो जितना भी दुनिया में संख्या बना है वो इसी दसों का इस्तमाल जीरु और नौ से बीचे तक का इस्तमाल करके बनाया गया है तो हम क्या करेंगे अभी कुल संख्या हम नहीं लेंगे हम आपको अंक दिये 2 और 3 मदल्ब दस में से 2 अंक का is cool कितनी संख्या हैं दुनिया में हैं जय छ बात पर चुके हो दों को किया सबसे छोडी संख्या 10 श बड़ी संख्या नि नियानमे डों को कि सँ क reflection दस होगा और उसके बीच वला होगा और इन ही अंको का इस्तमाल करके दो अंको वाली संख्या बनाएंगे, दो अंको वाली संख्या बनाएंगे, कितनी संख्या बन सकती है, इन ही दो अंको का इस्तमाल करके सिफ समझोगे आप लो, दो अंको का इस्तमाल करके, दो अंको वाली कितनी संख्या बन सकती है, तो यहा कि दोनों डबों में तीन डाल दीए त्रीकर दो तीन याधा न यहीं बन सकती इसके आगए कुछ ने बनेगा मतलब देखको यह जो है वो दस और निनानवे के बीच वला है तो इन अंकों की स्तमाद से दोंको वला यह तहीं संख्या बन सकता है जिसमें हम अंक रिपीट किये कोदिकत और यहां पर एक कंडिशन बनता है परसन में कभी कभी ऐसा कंडिशन बना सकता है एक होता है अंक रिपीट होना चाहिए इस परकार के जो परसन हम लोग पढ़ रहे हैं उसमें दो कंडिशन बनती है एक कंडिशन बनती है अंक अंक रिपीट नहीं होना चाहिए, तो हम समझ जाएंगे जो 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99 को नहीं लेना है, कि यह दो ऐसे संख्या हैं जिसमें अंक रिपीट हो रही है, नहीं समझ रहे हैं, लेकिन प्रस्न में अगर कुछ नहीं बोलेगा, तो आप खुस हो जाईए, मतलब सभी संख्या निकाला जा सकते हैं, को दिकत, इस परकार के परस्न में कभी कंडिशन अपलाई कर देता है, कंडिशन का नाम ये है, अंको की पुन्राविर्ती हो, ये अंको की पुन्राविर्ती ना हो, को दिकत, तो हम लोग अभी पढ़ेंगे, नो कंडिशन, हम लोग पढ़ें कुल संख्या बन रही है मेरे पास चार ओके, ओके, चार संख्या बन रही है, तो हम मैत्भड देखते हैं, मैथट का इसरम मैथट की मदद से हुआ, थोड़ा सा, ये पहला सवाल हो गया, थोड़ा दूसरा सवाल पर थोड़ा देखते हैं तर, अगा हसे Oh wow eager ना है आपके पास दो डब्बा मलना दो अंको वाली संख्या बनाना है है ठीक है दो नंख़ों वाली संख्या बनाना है Peninsula कि अउन्क जो इस्तेमाल करना यह तीन अंकों का इस्तेमाल कर सकते हो चोप अब आपको इंच्ता Idee किए जू तो अंको वाली संख्या बनाना जैरी सिवात है दस निया अन्वे के बीच बनाना है तो कितनी संख्या बनेगी थोड़ा दिमाग लगाई सोच के बनाईगे हमको लगड़ा है 22 बनेगा 33 बनेगा 44 बनेगा 2-3 पहला दूसरा लेंगे तो इसका उल्टा तीन दू एक बार 2-3 लेंगे तो पलट देंगे 3-4 लेंगे तो 4-3 हो जाएगा 2-4 लेंगे 24 तो 42 समझ गया ना तो कूल कितनी संख्या बना है ओके कूल संख्या बन रहा है मुझे नौ अभी हम संख्या निकाल के गिनते हैं अभी संख्या तो निकाल के गिनते भाई ठीक है ओके ओके अब हम आपको देते हैं डबबा, यह 3 है ने और अंक जो इस्तेमाल करना है वह अंक इस्तेमाल करना है दो, तीन, चार और पाँच, मतलब यह चार अंकों का इस्तमाल करके, आप यह तीन डबा बना, मतलब तीन अंकों की संख्या बनानी है, तो तीन अंकों की संख्या बनानी है, तो तीन अंकों की संख्या 100, और सबसे बड़ी संख्या 900 निया लगे, मतलब मेरी जो संख्या बने प्रसन कहां तक जा सकता है, दस अंक दिया जाएगा, यह निदिया सकता है, ठीक है, बढ़िया बात है, तो अब बताइए, कैसे करेंगे, तो इसके लिए रहे, अंदाजा नहीं, अभी तक तो आप निकाल के गिनवाए हैं, उसमें भी आप निकाल की गिनवाओगे तो हम अब हम इसको प्रोसेस से देखते हैं, उसको थोड़ा रूख जाते हैं, कि जब संख्या निकाला, देखो यहां पर नौए गो निकालना पड़ा, समझें न, और अगर किसी में पचास गो निकालना पड़ेगा, तो बोड न भर जागा, तो अब हम प्रोसेस देखते हैं, म अब फिना संख्या निकाले हुए, कैसे बनता है? डबबा कितना था? दोप और रंक कितना था? तो इसको ऐसे बनाते हैं. इस घर को भरने एक लिए आपका से कितनी संख्या है? दोथिस घर में भराएगा दोप. समझ रहे हैं? अब ये घर भरा गया. इस घर को भराने के मतलब आपके बास खतम हो गया है यहां पर अंक रिपीट हो सकते हैं न हम कहेंगे कि जो भर दिया तो बस तो आई है नहीं समझ रहे हो मतलब इस घर को भरने के लिए वी दो मतलब उसी चीज़ को बारेंगे अदोनों को गुणा कर दोगे समझ गया न तो कुल संख्या कितना ह हो जाएगा कुल संख्या हो जाएगा दो गुने दो मतलब चार यह प्रोसेस है इसमें भी चार निकला मैथट की मदद से बिना यह संख्या निकालका डारेक्ली कुल कितनी संख्या हो बता देता है लेकिन इसमें कौन-कौन संख्या वो बताता है समझ रहे हैं लेकिन हमको प्रस्में न कौन-कौन संख्या वो नहीं पूछेगा, सिर्फ कितनी संख्या वो पूछे जाएगा, इसकी थोड़ी से मैथड बताएंगे, जो मैथड क्या है, जिससे 9 निकलेगा, 9 निकला इसका, तो मैथड क्या है, डबा मेरे पास क्या है, दो डबा है, और मेरे पास संख्या कितना हो जाएगा तीन गुने तीन मतलब नौ समझ रहे हो ना अब इसी दोनों का इस्तेमाल कड़े को उसको भरो कि कि इसमें टोटल संख्या निकाल नहीं सकते हो तो इसमें देखिए आपको बता सकते हैं इसका जो मैथड होगा वो क्या होगा नरे इस ढभबा को भरने कला खुल कि वस एक्डू तीन चार अंख इस ढभबा को भरने कलए चार इस दबा को भरने कलिए चार मतलब कूल संख्या बारा पता क्या होगा चार गुने 4 गुने 4 समझघ रहे है Plant चान का पावर थीन हम लीग सकते हैं तो कितना हो जाएगा 64 अब सब्सक्राइब एक सो और नौ सुनिनावे के बीच में 64 संख्यास आएगा जो इन अंकों का इस्तमाल से बनेगा को दिकत नहीं प्रोसे समझ में आगे बढ़ियां से ठीक है बढ़िया बात है बिल्कुल सही बात है बिल्कुल सही बात है तो अब थोड़ा सा एक चीज बताए आपका जो मोबाइल फॉन का पासवर्ड है वह चों को का है समाझगें चलो ATM का जो कोड होता है ATM का कोड होता है औहु कितना अंकों का होता है ठीक है एक बंदा एटियम का कोड़ भूल गया और वह कितना बार ट्राई करेगा ताकि एक बार सही हो जाएगा सोचिए ना पहले बढ़िया सोचिए चार अंको का ATM का कोड होता है और बंदा ATM का कोड भूल गया तो कितना बार ट्राई करेगा कुल कितना बार ट्राई करने के बाद एक बार साही हो जाएगा फिर देखलो का एक कोस्टन सोती है ATM का code कितना अंको का होता है, ATM code जो है कितना अंको का होता है, 4 अंको का होता है, और उसको try करना, तो वहां तो यह condition नहीं हो जो 2-3-4 एक इस्तेमाल करना है, कितनी अंख है, 10 अब यह तो 0 का इस्तमाल किया होगा, कौन कोन अंख का इस्तमाल किया होगा? तो आप क्या करोगे, आप फिर ही हो जाओगे, और आप 0 से 9 तक कुछ भी इस्तमाल कर सकते हो, यहाँ ना आप 2, 3, 4, 5 ही इस्तमाल कर रहे होगे कि हम बोले हैं, लेकिन अगर हम कुछ नहीं बोलेंगे, परस्ट कुछ नहीं बोलेगा, मतलब, आप 0 से लेकर के 9 तक दसों में कोई भी स्तेमाल कर सकते है मतलब इस परस्ण में ATM का कोड़ जब भूल जा ते ऊसी सित्रिय में हम ako को कौन कॉनगोन चीजे टीबते है Leg dollars Mr. नो में कुछ भी अलती सकते है तो इसी सित्रिय में मेरा Cool अंक कितना हो जाएगा haz कुल संख्या मतलब मेरा जो अंक है वो क्या होगा जीरो एक दो तीन नो समझ रहेगे ने मेरे बातों को और वह इसी है ना और हम भूल चुके हैं मतलब अब हमें दस अंको की मदद से चार अंको वाली संख्या बनानी है यह इन कहने का मतलब है दस अंको की मदद से चार अंको वाली संख्या बनानी है कितनी संख्या बनेगी जितनी संख्या बनेगी उसी में सन कोई एको सही होगा समझ रहा है ना तो चार अंको वाली संख्या बनानी है कितनी अंकों की मदद से 10 अंकों की मदए SAK vac Safe को दिकत नहीं न तो यहां पे कुल कोड कितना बनेगा कुल कोड कुल संख्या की PAD तेका संख्या unlocked तो कुल कोड कितना बनेगा तो इस दिबा में 4, 20, 10, 10 मतलब 10 का पावर 4 मतलब 10 पर चार को सुनना नई समझ रहें दस-दस मतलब 10,000 संख्या 10,000 कोड बनेगा जिसमें तो बिल्कुस ही होगा थो खोगा लेकिन इसमें हम लोग तेज है और जो कोड बने गलत होड़े उसमें गलत होगा तेटिया प्लॉक सिंपल भंडा है उसमें भी निलक हो रहा है मतलब अगर आप मोबाइल फॉन में पासवर्ड कुल्मिला कैसे देख लेते हैं अगर आप पासवर्ड सेट के चौंको का पासवर्ड है पासवर्ड भूल गए तो कितना वर ट्राइक करें पर मोबाइल खुल जाएगा तो दस गो जाएगा या पुकोड लग जाएगी या कुछ हो जाएगी कंडिशन है न तो इसी को जन्म देता उसके बाद नई निक दिमाग लाग तब बनती है कर तो बनता है कर मतलब मैथेमेटिक्स का जो आप मैथेमेटिक्स पर रहे हैं उसके एडवांस यूज भी है इडवांस य निती पढ़ें और उसके बाद सीधे उसका अनुपरियोग पढ़ें अनुपरियोग मतलब जो चीजां पढ़ें उसको रियल लाइफ में परियोग कैसे कड़ें तो हम जो सवाल पढ़ते हैं उसको सिफ सवाल पढ़तें उसको फीली ने करतें तो परियोग कैसे कर होगा लोकिन यहां तो हम लोग क्या सवाल को सी परिक्षाक द्रिष्टिकों से पढ़ते हैं पर्योग तदूर की बात है इसलिए निम धोट से जाधा कारगर होता है जो प्रैक्टिकली नौलेज हो जो हम कढ़के सीखते हैं उझादा पावर फुल होता है ठीक तो इसलिए आज कल सारा का सारा सिस्टम चल गई है तो यह रहा मेरा एक concept यह 11 में थोड़ा साम लोग पढ़ाई कर चुके थे समझगे न हम सिप रिपीट कर दिये हैं बहुत सारी कर देके एक दस्मा नबर प्रसन है कह रहा है कि जूट करना है जेरो और एक कर लता है प्रसंद कह रहा है, कुल कितनी आभीयू की रचना की जा सकते हैं, समझ रहे ना, अब तीन क्रोस, तीन कोटी का जो आभीयू होगा, वो कुछ ऐसा होगा, याधे आपको, कुछ ऐसा होगा, इसमें नौ अस्थान होगा, कुल मिला करके नौ अस्थान को नौ डबा समझे, बल इस नौ डबा को भरने के लिए, मेरे पास दो अंक है, जीरो या एक, इसी दोनों के इस्तमाल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम से का, तो मेरे पास दो अंक है, जीरो या एक, जीरो भर सकते हैं, एक भर सकते हैं, तो दोनों भर सकते हैं, टिक, जीरो और एक रहता है, मतलब ज आभी ओजैसे वहां पे कुल कोड निकाले थे ना हो तो कुल आभी ओब दाइए तो सब जगह पे क्या भारा जाएगा दो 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 समझे रहे ना नौ अस्थान है और नौ अस्थान पर इसी दोनों को भरना तो दो दो मतलब नौ दो नौ गोदो मतलब दू का पावर नौ 500 बार हो दिकत है ना मतलब अगर आप लोग अंजान के देश के गाता फूशी को दिमागों में नेगा जो पान सो बारा इसका उतर हो सकता है अगर बिना जिसके पास जिसका कॉंसेप्ट थोड़ा कम जोड़ है तो परसन को उतर देखकर लगयों सकतं है थागर पार हो करते हैं इससे एक और हम पतास्त की डीक दーダक हैंगेब 2 2 3 króts. 2 ठीक है अब मेरे पास जो अंक इस्तमाल करना है इसकी जो परविस्ट्रियां अब्यव इस्तमाल कर नहीं उए तो चीरो एक और दो यही ऐस्तुमाल करना है को दिकत मदब इस्त्माल करना यह तीनों अंख में स्याहरा धून था हम तिन तब कूल कितना आब्व होगा मतलब मेरे पास 6 अस्थान है गर्की 3 कुरस 2 कोटे में 6 अस्थान होगा तो 6 अस्थान पर 3, 3, 3 भरना है मतलब हम 3 को पावर 6 ख clarification है तो 3 का पावर 6 मतलब 729 होगा को दिकत हो? ऐसा ही मेरा question है एक आब्यू है जो की दू कोरॉस दू कोटी का है ठीक है और मेरे पास जो अंक है वो अंक है चार और पांच इसी दो अंकों का इस्तमाल करना है तो बदाए तो कुल कितना आब्यू बनेगा मतलब मेरे पास दो अंक है और दू क्रोस दू कोटी में चार को अस्थान है तो चारो जगह पे दू दू मतलब दू का पावर चार मतलब सूल समझ रहे ना तो एक परसन देखे उसका पो जाती बता दिया हमको अब परसन में कूटी बदल देगा अंको किसा अंक्या बदल देगे फिर भी आप सवाल बना दोगे दिकत नहीं होना चाहिए हम टेस्ट में आपको तरह तरह के चीजे करके फ्रेस रखेंगे दिकत नहीं होना चाहिए तो यह रहा आप लोगा प्रसन दसमा लिखना चाहोगे थोड़ा साथ लिख लो यह लिखना ही बनता है अब आप लोग अगला कॉंसेप्ट हम लोग पढ़ना है स्टार्ट करेंगे यह ना नई एक्सरसाइज के लिए जो की कुछ इस परकार की हो सिंपल है बहुत बड़िया है दो अब यूग को जोरने के लिए दोनों की कोटियां समान होना चाहिए योग अंतर होने का ना जो सर्त है यहाँ पर हम लिखेंगे जो सर्त है वो क्या होगा कोटियां समान होनी चाहिए उसका सर्त क्या है कोटियां समान होनी चाहिए यह कंडिशन अपलाई होगा तभी जोर घटाव संभभ होगा तो अब यूग को जोरने घटाने के लिए उसका सर्त क्या है कोटियां जो है वो समान होनी चाहिए ठीक, बढ़िया, तो थोड़ा जोड़ घटा का देख लेते हैं हम लोग, अभियो को जोड़ घटा, तो जहर सी बात है, उधारन के तोड़ पे हम देख लेते हैं, एक जामपल्स के तोड़ पे, एक अभियो मेरा पास है, ए, जो कि है, चार, पांच, दो, तीन, जीरो, और ए तो ईक, और एक अभियो है, वी, जीरो, दो, माइनस एक, चार, पांच, और साथ, इसकी कोटिया कितना है, तीन क्रोस दो, अढ़ भाई, तीन क्रोस दो है, न, इसकी भी तीन क्रोस दो, मतलब यह दोनों अभियो को अगर हम जोडनी के लिए के रहा जाएं प्रस्त में, B को लिखोगे, 0, 2, माइनस 1, 4, 5, और 6, अगर दोनों को जब जोड़ोगे आप, तो संगत अवयब को जोड़ोगे, मतलब 2 अवयब को जोड़ने का मतलब होती है, संगत अवयब जोड़ जाना, मतलब संगत अवयब का मतलब क्या है, अगर इसको उठा के इस पे रखेंगे, जो जिसको ढखेगा, वो संगत अवयब का लाएगा, मतलब 4 के साथ 0 जूटेगा, तो 4 पलस 0 बरावर, 5 पलस 2 बरावर, 7, 2 माइनस 1 बरावर, 1, 3, 4, 7, 0 पलस 5, 5, 1, 7, 8, अब यू का जोड़ संबब हो गए, ऐसे ही घटाव होगा, अगर हमको, A माइनस B करने के लिए बोले, तो समझ जाएंगे हम, पहले A लिखना पड़ेगा, A कहा गया, 4, 5, 2, 3, 0, 1, अब घटाव का सिंबोल लगाएंगे, 0, 2, ओके, और हम दोनों को घटाएंगे, तो 4 में से 0 गया, 4, 5 में से 2 गया, 3, 2, माइनस, माइनस 1, पलस हो जाएगा तो 3 ने हो जाएगा, क्यांकि 2 माइनस और माइनस 1, पलस 1, 3 में से 4 गया तो माइनस 1, 0 में से 5 गया तो माइनस 5, एक में से साथ गया तो माइनस है क्या जोड घटाओ तो काफी सिंपल इसमें तो कोई दम नहीं है लेकिन फिर भी जानकाड़ी लेना जरूरी है तो जोड घटाओ क्लियर कर लिए ठीक है बिल्कुल ठीक अब आप लोग देखोगे प्रसल में अभ्यू हो का गुणा अभ्यू का गुणा अभ्यू को गुणा करना है जो अभ्यू को गुणा करना है तो इसका जो सर्त होता है वो हम थोड़ा नोट करेंगे सर्त मतलब नियाम आपको याद रखनी पड़ीगी जो अभ्यू को गुणा होने दो अभ्यू को जोरने घटाने के लिए जो कोटिया सम होनी चाहिए लेकिन गुणा करने का सर्थ यह है जो ध्यांस दिखेगा कि फर्स्ट आप्यू का अस्तंभ बरावर होना चाहिए सकेंड आप्यू का पंग्ती से यह है आपका सर्थ यह हमेशा जुबान पे सेट होना चाहिए मतलब पहला आप्यू का जो अस्तंभ है वो दूसरा आप्यू के पंग्ती से बड़ावर होना चाहिए तभी दोनों का गुना संभव होगा, अधर्वाइस गुना संभव नहीं होगा, ये चीज़ आपको ध्यान रखना पड़ेगा, फर्स्ट आभियू का स्तंब जो है, वो स्तकेंड आभियू के पंक्ती के बड़ावर होना चाहिए, तभी गुना संभव होगा, क्लियर है, पहल आभियू का स्तंब, क्योंकि दो आभियू आपको दिखेगा, तो दोनों आभियू में कोटी तो दिखेगा, कोटी में पंक्ती है स्तंब तो आपको दिख जाएगा, पहला पंक्ती दूसरा स्तंब, तो दो आभियू का गुना संभव होने के लिए, पहला का स्तंब दूसरा का पंक्ती वरावर होना चीज है तभी गुना संभब होगा यह याद रखने वाली चीज है को दिक ठीक है बिल्कुल सही है बिल्कुल सही है ठीक है तो अब हम उधारन के तोड़ पे समझते हैं एक एक जांपर्स के तोड़ पे तो मेरा एक आप्यू है यह दो तीन चार और पांच जो कि दूख रस दूखो ठीक है ठीक है और मेरा एक आप्यूब भी है इसको आप कोई भी विद्यार से थोड़ा ज्यादा हलके मतलो कि यह बहुत बढ़ियां चीज है अगर यह नहीं समझे पूरा आप्यूब आपकी नहीं होगी कि पूरा आप्यूब यह गुना कौर्ण दूख दील आ गया ठीक है और यह दूख रफ तीन कोटि कहां में बी देदी है बलब दो आप भी वापको दिया गया है जाहिक से बाद़ दोनों की कोट्यां समान नहीं है यह दोनों जूट नहीं शकता है घट नहीं सकता है और दोनों को जूटने घटने के लिए इसके कोटियां लगा लगा है मदलब यह जुट नहीं सकता है घट नहीं सकता है गुणा हो सकता है कि गुणा होने का सर्थ जो पहला आभियू का स्थम्भ दूसरा आभियू के पंक्ति के बरावर नहीं है पहला आभियू का स्थम्भ दूसरा का पंक्ति दू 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 बड़ावर नहीं होता है, समझ रहे हो ना, तो पहला आप यू कस्तम, दूसरा आप यू के पंक्ति के बड़ावर है, मतलब ये दोनों गुना संभव होगा, मतलब गुना संभव होगा, मतलब दोनों का गुना हो सकता है, अभी तो इतना समझे न, जो गुना होगा, अभी त अभी तो आप ये समझे न जो दोनों का गुना होगा लेकिन आप गुना करिए और गुना करने वाद नई चीज़ जो पैदा होगा वो लाइए क्योंकि हम नियम है ना जो दो चीजों को मिलने से एक नया चीज बनता है जिसका गुन पहले वाले गुन से डिफरेंट होता है अभी तो आप इतना समझे जो गुना होगा लेकिन आप गुना करिए और गुना करने बाद जो आएगा वो बताईए तो उसको हम लोग देखेंगे उसके लिए थड़ा से जगा चाहिए मुझे समझ गया ना आईए गुना कैसे होता है समझे अब हमको A और B को गुना करना है तो पहले A को उतार लो 2, 3, 4, 5 ध्यान से समझना है आपको 2, 3, 4, 5, 0, 9 ठीक है और दोनों को गुना करना है और गुना करने बाद जो बनेगा उसको हम यहां लिखेंगे दबा में थोड़ा से बताएंगे आप लोग अब गुना कैसे होगा से देख लीजेगा यह पहला का अस्तम दूसरा के पंक् बरावर है और जो बरावर हुआ वो कट जाएगा गाइब हो जाएगे कोन बरावर है पहला कस्तम दूसरा के पंक्ति के बरावर है वो गाइब हो जाएगी मलब यह दो और यह दो गाइब हो जाएगी तो बचेगा क्या बचेगा पहला का पंक्ति दूसरा का अस्तम कि कि प पहला का स्तंब और दूसरा की पंगती गायव हो चुकी है तो बचा क्या पहला का पंगती बचा और दूसरा का सम्तुमिर नया जो आभियू बनेगा वो दू क्रोस तीन कोटी का बनेगा मतलब पहला का पंगती और दूसरा का स्तंब बचेगा जो बचेगा वही आभियू की क कोाहा बनेगे जो आप видео बनेगा वह दोकरस्तिन कोटीready फेसे बास दूकरस्तिन कुछ ऐसा होता हुआ ऐसे होता है दूखुरुस्तिके दूखुरूस्तिन अशन होता है अब यह चोओ अभ्यव जालना है अपको सबसे नहीं है अब चोओ दॉख इनका से देख्या टिछसरद देख्याओ concealer लिए कि पहला का पंग्ति को दूसरा के अस्तंब से गुना होता है लगुना जो होती है वैसा गुना होता है पहला का पंग्ति को दूसरा के कि कि निया में है कि आपके पास बचा हुआ है पहला का पंग्ति अदूसरा का अस्तंब कि पहला का अपके पास बचा है वह पहला का पंग बना होगा इसको गुना कर एठ ऐसको इस से गुना करेंगे देखो इसको इससे गुना ना पिर इसको इससे Гुना होगा फिर इसको इससे गुनाltryना और पहला पं ballistic को पहला स्थम से, पहला पंक्ती को दूसरा स्थम से, पहला पंक्ती को तीसरा स्थम से, हो गई? दूसरा पंक्ती को पहला स्थम से, दूसरा पंक्ती को दूसरा स्थम से, समझ रहे हैं? कंफ्यूज हो जाता है भी देखती पहला पंक्ती को पहला स्थाम से पहला पंक्ती को दूसरा स्थाम से पहला पंक्ती को तीन अब्व हो गया दूसरा पंक्ती को मतलब पहला से पहले सारा काम कर लेते हैं उसके दूसरा से करते हैं तो पहला पंक्ती को पहला स्थाम पहला पं स्ट्न करना पड़ेका गुना जो करोगे तो इiantes की जासा बना गेना तो बता जब इसको इसे गुना करोगे दूं को दूसे आ तूज यो 같이 अब शहता है जो जिसको धखता है उसãy गुणा ओता है तो इसको पहले ही घुमा कि इसको धाकोे ने समझ़े है gen इसको धखेगा तो यह 2 2 से गुणा होगा, 3 3 से गुणा हो समझ़े है, कितना होगा, जब इसको गुणा कडेंगे, 2 2 1 4 3 2 1 9, मतलब हम पहले अब लिखेंगे, 4 पलस 9, ठेक है, 4 पलस 9, हम लिखेंगे 4 पलस 9, तो पहला का काम हो गया, अब उसी परकार दूसरा, दूसरा, तो 8 पलस 15, तो यहां पे होगा, 8 पलस 15, समझ रहे हैं, फिर पहला का तीसरा से, जीरो पलस 9, 27, यह पहला राउंड का काम हो गया, अब इसी परकार दूसरा, चार दूनी, 8, और पांस तिया, 15, तो मतलब 8 पलस 15, फिर पहला को दूसरा से, चार चाके 16 और 25, 16 पलस 15, जीरो पलस 9 पंचे 45, समझ गया ना, चार तैयार हो गया, अब इस अब आब को समेट के कहीं पर लिख दो, हो जाएगा क्या, अब इसी को कहीं लिख देना है, हो जाएगा ना हो जाएगा, नो पलस आर तेरह यह को लिख देना है आपको, कोदिकत, आप एक स्टे बढ़ा लेना, मेरे पास जगना इसली नहीं बढ़ा पाए, कोदिकत, तो जोर घटा तो काफी सिंपल, लेकिन गुना में थोड़ा सोचना पड़ेगा ना, तो गुना पड़ी पूरा चेप्टर निरभाड है, तो आपको इसे लिख लेना चाहिए द्वाबियो का गुना करूप में सर्त लिख लो, उसके बाद सब कोछ लिख लो, खाली करिए, और जोर घटा गुना ही सीखने से, आपका दूसरा एक्सरसाइज बन जाएगी, तीसरा भी बन जाएगी,